देखे गौतम मेरे खेल में हर किसी का अपना अपना नाम होता है मेरे खेल में मैं नहीं समझता कि इंडिया में कोई शायद अफरीदी है वहाँ पे शायद अफरीदी एक ही है और वो एक ही रहेगा और यह आपकी भूल है कि जिस तरह बोला गया कि शायद अफरीदी कभी भी ग्राउंड चोड़के नहीं भागते हैं उन्होंने सारी जिंदगी भगाया है दूसरों को तो इसी वजह से उनका इतना नाम हो और जब उप खिलते दें तो इंशालला तला भी अगर शायद अफ्रीदी प्रोगाम में आ जाते हैं तो मेरे खाल है तो वैसे ही भाग आप लोग इसले यही फरक है कि हम तीन बार वोल्ड कप जीते हैं और वो दो बार यही इतना ही फरक है मेरी नजर में विराट गोली भाग गए उसकी वज़ाई यह है कि इंगलेंड की वो पूरी सीरीज खेलें इंगलेंड के टेस्स सीरीज में उनको बैक का प्रॉबलम हुआ उसके बाद भी वो मैचिस खेलें जब एक प्लेएर अपने मुल्क के लिए इंगलेंड की सीरी कहल सकता है तो जब उसको यह पता है कि इतना बड़ा इवेंट आ रहा रहा है अगर इंगलेंड की सीरी सर्वाइव कर सकता हूँ तो मैं आशिया कब भी खेल सकता हूँ मेरे मुल्क के मैचे पाकिसान कि या केस्टों ने एक मैच में ने एक मैच मेरे माच मेरे पांच मरतबा दो रहा है कि पांच टेस्ट के लें कभी मैं कह रहा हूं इतने तो समझदार को इशारा का भी आपकी कंट्री में भी कितने ऐसे प्लेयर हैं जिन्होंने दो टेस्ट मैचे खेले हैं क्रिके अपनी जगा होती है बाकी यह यही फरक है जो दो टेस्ट मैच खेले हैं वो 35 तौब बनाने वाले के बारे में नहीं बोलते आप और हमारे मुल्क में यही फरक है कि आपके यहाँ पर एक टेस्ट मैच वाला खेलने वाला भी कुछ भी बहुत सकता है तो आप चाते हैं कि आप इंग्लेंड से हारना और जिम्भावे से जीतना जमीन आसमान का फरक है यार जिम्भावे से तो हमारी इंडिया यह जीत सकती है तो आप किसको किस से कंपेर करे हो और कि क्रिक्ट में कोई एक्सक्यूज नहीं है तो मदब आप यह कह रहे हो कि इंग्लेंड से हारना और जिम्भावे से खेले जाके तो हलकी टीम से खेली हम जीत गए सभी बात है तभी अपनी रांकिंग देखो और हमारी रांकिंग देखो चाहिए वो वन डे क्रिकेट हो या टेस मैचेज हो आप जिम्भावे से ही खेलते रहो ठीक है आप जिम्भावे बांगला देश इनी को हराते रहो कोई फरक नहीं पड़ता उससे किसी और के खेला था जीत क्या आगया है कोई बात नहीं एक चैंपियन सोफी जीते उससे पहले कई बार कुछ नहीं जीते है अब